Hello friends, welcome to JANI TALKS. उम्मीद करता हूं आप सब बढ़िया और स्वस्थ होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं HP secretariat clerk का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर जो हुआ था दोस्तों 2019 में इसका एग्ज़ाम हुआ था। और दोस्तों इसका जो Post Code था वो था 692। तो इसका पार्ट वन हम डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। HPSSC previous year question paper के नाम से प्लेलिस्ट होगी, वहां पर आपको पार्ट वन मिल जाएगा। पार्ट वन में हम 80 क्वेश्चन डिस्कस कर चुके थे, 81 से आज शुरू करेंगे। तो आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। इसमें भी हम 80 के अराउंड क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करेंगे, जो कि रहने वाले हैं हिस्ट्री, जियोग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स और साइंस से संबंधित प्रश्न इसमें रहेंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को पहले प्रश्न से। अगर दोस्तों आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना, आपको क्वेश्चन पेपर की वहाँ पीडीएफ मिल जाएगी, जिसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। First question is the ruler who did not go for any fresh conquest was. शासक जो किसी नवीन विजय के लिए नहीं गया था, तो वो था दोस्तों बल बलबन। तो ऑप्शन इसका ए जो है करेक्ट हो जाएगा, गयासुद्दीन बलबन इसका सही आंसर हो जाएगा। ये बना था दोस्तों शासक 1266 ईस्वी में। और बात करें कौन सी डायनेस्टी से ये संबंधित था, तो ये था दोस्तों दिल्ली सल्तनत के गुलाम वंश, यानी कि जिसे मामलुक वंश भी कहा जाता है, जिसकी स्थापना जो करी गई थी वो करी गई थी दोस्तों कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा, और वास्तविक संस्थापक जो है वो इल्तुतमिश को कहा जाता है। नेक्स्ट है where were the ships built for trade. व्यापार के लिए जहाज़ कहाँ बनाए जाते थे? तो दोस्तों पुराने समय में जो व्यापार के लिए जहाज़ बनाए जाते थे वो बनाए जाते थे मालदीव आइलैंड में। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, मालदीव में। बात करें मालदीव की दोस्तों, तो इसकी जो राजधानी है वो है माले, और मालदीव जो है दोस्तों ये लक्षद्वीप से अलग होता है एट डिग्री चैनल के द्वारा। जो मिनिकॉय द्वीप है, मिनिकॉय द्वीप लक्षद्वीप का और मालदीव जो है वो एट डिग्री चैनल से एक दूसरे से सेपरेट होते हैं। और बात करें अंडमान और निकोबार की दोस्तों, वो टेन डिग्री चैनल से एक दूसरे से सेपरेट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the following was the first ruling dynasty of Vijayanagar. निम्न में से कौन सा विजयनगर का प्रथम शासक वंश था? तो विजयनगर का दोस्तों जो प्रथम शासक वंश था वो था दोस्तों संगम वंश। ऑप्शन इसका ए जो है वो करेक्ट हो जाएगा, संगम वंश। किसने करी थी स्थापना संगम वंश की? तो ये करी गई थी दो भाइयों के द्वारा, जिनका नाम था हरिहर और बुक्का। और प्रथम जो शासक था वो था दोस्तों हरिहर। 1336 ईस्वी में इन्होंने स्थापना करी थी विजयनगर साम्राज्य की। और उसके बाद दोस्तों सुलभ डायनेस्टी आई, और उसके बाद आया तुलुव वंश, और उसके बाद आया अराबीडू। और जो तुलुव वंश है दोस्तों, इसी में ही जो विजयनगर के महान शासक थे कृष्णदेवराय, वो तुलुव वंश से संबंध रखते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following emperor's tomb is outside India. निम्न में से किस सम्राट का मकबरा भारत के बाहर है? तो दोस्तों भारत के जो मुगल बादशाह थे तीन मुगल बादशाहों का जो मकबरा है वो भारत से बाहर है। इसमें ऑप्शन डी सही हो जाएगा, जहांगीर का मकबरा भारत से बाहर है। ये है दोस्तों लाहौर में शाहदरा, लाहौर के शाहदरा के निकट है जो जहांगीर का मकबरा। और एक है बाबर जिसका जो मकबरा है वो है काबुल में। और अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर द्वितीय का जो मकबरा है वो है रंगून में, यानी कि म्यांमार में। तो तीन मुगल बादशाह थे जिनका मकबरा भारत से बाहर है। Next question, the longest of Shivaji's military campaign was conducted against. Shivaji का सबसे लंबा सैन्य अभियान किसके विरुद्ध चला था? तो ये चला था कर्नाटक के विरुद्ध। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, कर्नाटक। तो दोस्तों शिवाजी जो थे, महान शिवाजी, यही प्रसिद्ध मराठा शासक थे। इनका जो जन्म हुआ था वो हुआ था सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में और सोलह सौ अस्सी में इनकी मृत्यु हो गई थी। और बात करें, इन्होंने रायगढ़ को अपनी राजधानी बनाया था और इनके जीवन पर, व्यक्तित्व पर सबसे ज़्यादा प्रभाव इनकी माताजी का पड़ा था। माताजी का नाम था जीजाबाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Indian ruler who defeated the English in the early stage of British rule in India was. तो भारत में ब्रिटिश शासन की प्रारंभिक अवस्था में अंग्रेजों को हराने वाला जो भारतीय शासक था दोस्तों वो था हैदर अली। ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, हैदर अली। ये दोस्तों हैदर अली जो था ये था मैसूर का शासक, वोडियार वंश। इन्होंने जो प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था उसमें हराया था। और बात करें टीपू सुल्तान की तो ये इनके बेटे थे। ये भी इन्होंने भी अंग्रेज़ों के साथ कभी संघर्ष किया था। और जो चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था उसमें टीपू सुल्तान की मृत्यु हो गई थी। जो युद्ध कर रहा था, युद्ध का नेतृत्व उस, उसमें जो गवर्नर जनरल था दोस्तों वो था लॉर्ड वेलेजली। सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी की यह बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who declared himself as the governor of Bahadur Shah. किसने स्वयं को बहादुर शाह का गवर्नर घोषित किया? तो दोस्तों बहादुर शाह ये है बहादुर शाह जो द्वितीय थे, यानी कि बहादुर शाह जफर अंतिम मुगल बादशाह, इनका जो गवर्नर घोषित किया था वो किया था बख्त खान ने। यह अठारह सौ सतवंजा क्रांति की बात हो रही है। तो उसमें सो जो दिल्ली से नेतृत्व करा था दोस्तों वो करा था बहादुर शाह जफर ने, और उनका जो गवर्नर खुद को घोषित किया वो किया था बख्त खान ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the first nationalist leader to preside over the Indian National Congress was. तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो अध्यक्षता करने वाला प्रथम राष्ट्रवादी नेता था दोस्तों वो थे W C Banerjee. Option D सही हो जाएगा। कब हुई थी? पहला इनका अधिवेशन हुआ था अठारह सौ पचासी में, मुंबई के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, how many of Gandhi's follower were selected to go on the march to Dandi. Gandhi के कितने अनुयायी दांडी यात्रा में जाने के लिए चुने गए थे? तो ये थे 78। ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, 78। तो कब करा था इन्होंने दांडी मार्च दोस्तों? तो ये शुरू करा था 12 मार्च 1930 को और 6 अप्रैल 1930 जाके इन्होंने नमक कानून को तोड़ा था दोस्तों और सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत करी थी। नेक्स्ट है after which Congress session Mohammad Ali Jinnah left the Congress. तो कांग्रेस के किस अधिवेशन के बाद मोहम्मद अली जिन्ना ने कांग्रेस छोड़ी थी? तो ये छोड़ी थी दोस्तों नागपुर अधिवेशन के बाद 1920। तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, नागपुर अधिवेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है granite is a form of. तो ग्रेनाइट किसका एक रूप है? तो ये है दोस्तों इग्नियस रॉक का। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, इग्नियस रॉक। आप कमेंट करके बताएं किसी दोस्तों जो सेडिमेंट्री रॉक है, सेडिमेंट्री रॉक्स के एग्जाम्पल का आप आंसर कमेंट करके ज़रूर बताएं। नेक्स्ट है which of the following is a green house gas. निम्न में से कौन सी एक हरित गृह गैस है? तो दोस्तों इसमें जो ग्रीन हाउस गैस है वो है कार्बन डाइऑक्साइड। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। बात करें ग्रीन हाउस गैसेस की दोस्तों तो अन्य एग्जाम्पल है इसके, एक तो कार्बन डाइऑक्साइड हो गई और एक है मीथेन, एक है नाइट्रस ऑक्साइड और एक हो गया आपका वाटर वेपर। इतनी आपने याद रखनी है, ये है ग्रीन हाउस गैसेस। नेक्स्ट है the salinity of sea water is highest at. समुद्र जल की लवणता अधिकतम होती है तो कहाँ पर होती है? ये होती है उष्णकटिबंधों पर यानी कि ट्रॉपिक्स पर। तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, ट्रॉपिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है the soils found in the marshy areas are known as. कच्छी क्षेत्रों में पाई जाने वाली मृदा इसे जानी जाती है। तो कौन से नाम से जानी जाती है? तो ये जानी जाती है बोग सॉइल। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, बोग मृदा। और बात करें दोस्तों लेटराइट मृदा की, तो लेटराइट मृदा जो है ये पाई जाती है दक्षिण भारत में। इनकी जो पूर्वी और पश्चिमी घाट हैं वहाँ पर पाई जाती है लेटराइट सॉइल। और ये जो उपयोगी होती है दोस्तों, ये जो टी, कॉफ़ी और कैसु जो इसकी प्रोडक्शन के लिए काफ़ी उपयोगी मृदा होती है लेटराइट सॉइल। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is a tropical grassland. तो उष्णकटिबंधीय घास मैदान का जो एग्जाम्पल है इनमें वो है दोस्तों सवाना। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, सवाना। सवाना कहाँ है? तो दोस्तों जो उष्णकटिबंधीय घास के मैदान है सवाना, ये अफ्रीका में पाए जाते हैं। और बात करें पंपास की दोस्तों, ये अर्जेंटीना के घास के मैदान है। प्रेरी जो है ये है संयुक्त राज्य अमेरिका। और टैगा जो है दोस्तों ये जो उत्तरी जो आपका एशिया है, टॉप का जो एरिया है उत्तरी यूरोप और एशिया में पाए जाते हैं टैगा जो घास के मैदान हैं। नेक्स्ट है दोस्तों horticulture is most wide spread in the. Horticulture सर्वाधिक फैली हुई है तो कहाँ फैली है हॉर्टिकल्चर? ये फैली है दोस्तों मेडिटेरियन रीजन में। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, मेडिटेरियन रीजन। और बात करें दोस्तों मेडिटेरियन सी की, दोस्तों मेडिटेरियन सी जो है वो मेडिटेरियन सी और जो आपका रेड सी है वो किसके द्वारा जुड़े हुए हैं? तो दोस्तों ये जुड़े हुए हैं जो स्वेज नहर है उसके द्वारा जुड़े हुए हैं। तो मेडिटेरियन सी किसके, जहाँ पर जो दोस्तों इस तरफ मेडिटेरियन सी है और यहाँ पर रेड सी है और इसके बीच में यहाँ पर इजिप्ट कंट्री आती है और साथ में ही इजराइल जो है वो इनके साथ जुड़ा हुआ है स्वेज कैनाल। जो ये है मेडिटेरियन सी है दोस्तों, इसके ऊपर ही यहाँ पर ब्लैक सी है और ब्लैक सी के जो बीच में है वो कौन सी कंट्री है? तो वो है दोस्तों टर्की। तो आपने याद रखना है वर्ल्ड मैप भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है the main food crop of South Asia is. दक्षिण एशिया की मुख्य खाद्य फसल है। तो दक्षिण एशिया की जो मुख्य खाद्य फसल है वो है राइस। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, चावल इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है the queen of Himalayas is. तो हिमालय की रानी कहा जाता है कंचनजंगा को। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। कहाँ है कंचनजंगा? तो ये है दोस्तों सिक्किम में। और इसकी जो हाइट की बात करें तो आठ हज़ार पाँच सौ अठानवे मीटर ये भारत की सबसे हाईएस्ट पीक मानी जाती है। अगर हम केटू को छोड़ दें, केटू जो है दोस्तों वो पाक जो पोके पोक में आता है, यानी कि पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर के अंतर्गत आती है। उसकी जो हाइट है वो है आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर। नेक्स्ट है the Barak river originates from. Barak नदी निकलती है तो ये निकलती है दोस्तों मणिपुर के माउंट जैपो से। तो ऑप्शन इसका बी जो है वो सही हो जाएगा, माउंट जैपो इसका सही आंसर है। और बात करें बराक रिवर की तो बांग्लादेश में दोस्तों इसको सुरमा के नाम से जाना जाता है और आगे चल के दोस्तों ये मेघना बन जाती है। जब जो गंगा और यमुना जो है इसकी संयुक्त धारा मिल जाती हैं तो आगे ये रिवर मेघना के नाम से जानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following state of India possesses all the four physiographic units of the country. तो कौन करता है? जो महाराष्ट्र राज्य है, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। ये देश की सभी चार भू आकृतिक इकाइयों को धारण करता है। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सा राज्य नमक के उत्पादन में अग्रणी है? तो नमक के उत्पादन में जो अग्रणी स्टेट है वो है गुजरात। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, गुजरात। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following dams is also known as Ranjit Sagar dam. तो कौन सा बांध रंजीत सागर बांध के नाम से जाना जाता है? तो ये है दोस्तों थियन बांध। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, थियन बांध। ये बना है रावी रिवर के ऊपर। तो दोस्तों और ये जो सीमा बनाता है दोस्तों, एक तरफ जे एंड के लगता है और दूसरी तरफ पंजाब लगता है। और जो थियन बांध है इसके ऊपर जो बसोली पुल है हाल ही में बनाया गया है दोस्तों। और नेक्स्ट है आपका हीराकुंड बांध। तो ये भारत का सबसे लंबा बांध है जो महानदी रिवर के ऊपर है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को एक लाइक अवश्य कर दें और चैनल पर पहली बार आप विजिट कर रहे हो तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर दें।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Kalakot coal field is situated in. तो कालाकोट जो कोयला क्षेत्र है यह है जे एंड के में। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, जम्मू एंड कश्मीर। और बात करें कोयला नगरी दोस्तों, वो धनबाद को कहा जाता है जो कि है भारत के झारखंड राज्य में। नेक्स्ट है, the mean age at marriage is highest amongst the. तो विवाह की जो औसत आयु उच्चतम है वो है दोस्तों ईसाइयों में। ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। और मिनिमम की बात करें दोस्तों तो ये मुस्लिम में आती है। नेक्स्ट है, which state occupies the top position in the country in male literacy. तो किस राज्य ने देश में पुरुष साक्षरता में शीर्ष स्थान हासिल करा? तो ये है दोस्तों केरल। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और सेकंड मिजोरम का स्थान आता है। नेक्स्ट है, in Bhotia tribes the grazier are called. Bhotia जनजाति में चरवाहे क्या कहलाते हैं आपको बताना है। तो ये कहलाते हैं दोस्तों अंडबाल। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, अंडबाल कहलाते हैं भोटिया जनजाति में चरवाहे। नेक्स्ट है, Sunderlal Bahuguna is associated with. Sunderlal Bahuguna संबंधित है, तो ये संबंधित है दोस्तों चिपको आंदोलन से। ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, चिपको आंदोलन। तो आप कमेंट करके बताएं दोस्तों ये चिपको आंदोलन कब हुआ था। नेक्स्ट है, the most spoken language in the world is. विश्व में सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? तो ये है दोस्तों चाइनीज़। ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, चीनी भाषा। नेक्स्ट है, to which country does India export the largest quantity of iron ore. Bharat किस देश को लौह अयस्क की सर्वाधिक मात्रा का निर्यात करता है? तो ये करता है दोस्तों जापान को। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, जापान। और यूएस को भी करता है, यूएस और जापान जो है ये कंपटीशन में रहते हैं। नेक्स्ट है, India leads the world in the export of. Bharat विश्व में किसके निर्यात में अग्रणी है? तो ये है दोस्तों माइका के निर्यात में। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, जिसे अभ्रक कहा जाता है। भारत पूरे वर्ल्ड का दोस्तों सिक्सटी परसेंट माइका जो है वो भारत में प्रोड्यूस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला प्रश्न है, the universal law of gravitation is attributed to. गुरुत्वाकर्षण के सार्वत्रिक नियम का श्रेय किसको दिया जाता है? तो ये जाता है दोस्तों न्यूटन को। ऑप्शन इसका जो सी है वो सही हो जाएगा, न्यूटन इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the food a man eats has. मनुष्य जो भोजन खाता है उसमें ऊर्जा होती है, तो उसमें होती है पोटेंशियल एनर्जी। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, potential energy. Next question, liquid drops the sorry liquid drops and bubbles acquire spherical shape due to the phenomena of. तो ये जो फिनोमेना होता है वो होता है दोस्तों surface tension. Option B correct हो जाएगा, सरफेस टेंशन। नेक्स्ट है, Which mirror is used as a shaving mirror. Shaving mirror के रूप में दोस्तों जो कनकेव मिरर है उसका यूज़ किया जाता है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। और गाड़ियों की हेडलाइट्स वगैरह जो होती हैं उसमें भी अवतल दर्पण का यूज़ किया जाता है। कन्वेक्स मिरर का यूज़ किया जाता है दोस्तों गाड़ियों में साइड मिरर के रूप में। नेक्स्ट है transistor are made from. Transistor बनाए जाते हैं तो ये बनते हैं दोस्तों सेमीकंडक्टर के। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, अर्धचालकों से, जिसका जो एग्जाम्पल है दोस्तों वो सिलिकॉन इसका एग्जाम्पल है। नेक्स्ट है the filament of an electric bulb is generally made of. तो जो विद्युत बल्ब होता है उसका जो फिलामेंट होता है वो बना होता है टंगस्टन का, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। और नाइक्रोम, तो दोस्तों जो हीटर के तार वगैरह बने होते हैं वो नाइक्रोम के बने होते हैं। नेक्स्ट है India's biggest nuclear research reactor is. तो इंडिया का जो दोस्तों बिगेस्ट न्यूक्लियर रिसर्च रिएक्टर है तो वो है दोस्तों ध्रुवा। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ध्रुवा, जो कहाँ है दोस्तों वो है मुंबई में। नेक्स्ट है the widely used polymer polyethylene is made from. व्यापक रूप से प्रयुक्त पॉलीमर पॉलीएथिलीन बनाए जाते हैं, तो ये बनाए जाते हैं एथिलीन से। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, एथिलीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है rifamycin is a drug to cure. तो रिफामाइसिन दोस्तों क्षय रोग ट्यूबरक्लोसिस के उपचार में प्रयुक्त औषधि है, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, ट्यूबरक्लोसिस। नेक्स्ट है अल्कोहलिक बेवरेज कंटेन, मदिरा में होता है। तो दोस्तों जो शराब होती है उसमें होता है एथेनॉल। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, एथेनॉल। फॉर्मूला होता है अल्कोहल का ज़्यादातर C two C two H O five. यहाँ पर मुझे कन्फ्यूजन हो रही है दोस्तों, C two H five O H होता है मे बी, आप देख लेना, चेक कर लेना। नेक्स्ट है फ्यूमाजाइलिन इज एन. तो फ्यूमाजाइलिन क्या है दोस्तों, तो ये एक एंटीबायोटिक है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, एंटीबायोटिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है malarial parasite is transmitted by. तो दोस्तों जो मलेरियाई परजीवी संचरित होता है वो होता है एनाफ्लीज के द्वारा। ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, एनाफ्लीज। नेक्स्ट है the nut having high carbohydrate content is. तो उच्च कार्बोहाइड्रेट तत्व वाला जो नट है दोस्तों तो वो है चेस्टनट। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, चेस्टनट। नेक्स्ट है tannin is used for making. किसके निर्माण के लिए टेनिन का प्रयोग किया जाता है? तो जो इंक होती है, स्याही होती है, उसके निर्माण में टेनिन का प्रयोग किया जाता है। Next question, butter is a good source of. मक्खन इसका उत्तम स्रोत है। तो मक्खन जो है दोस्तों ये उत्तम स्रोत है किसका? विटामिन ए का। ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा, विटामिन ए। नेक्स्ट है which of the following fundamental right is not available to foreign citizen. तो इनमें से जो हो राइट ऑफ फ्रीडम एक्सप्रेशन है दोस्तों ये है फॉरेन सिटीजन के लिए अवेलेबल नहीं है, तो ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following appointment sorry appointments is not made by the president of India. तो इनमें से कौन सी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा नहीं करी जाती है? तो वो हो गया दोस्तों speaker of Lok Sabha, option D सही हो जाएगा, स्पीकर ऑफ लोकसभा। नेक्स्ट है, who is the highest civil servant of union government. तो जो हाईएस्ट सिविल सर्वेंट होता है केंद्रीय सरकार का वो होता है दोस्तों cabinet secretary, option A correct हो जाएगा, कैबिनेट सेक्रेटरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a proclamation of emergency must be placed before the parliament for its approval within. तो आपातकाल की उद्घोषणा को संसद के समक्ष उसके अनुमोदन के लिए रखा जाना चाहिए। तो ये है दोस्तों वन मंथ, ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। और बात करें इमरजेंसी की तो आर्टिकल 352 के तहत लगती है दोस्तों राष्ट्रीय आपातकाल। और बात करें राष्ट्रपति शासन की तो वो आर्टिकल 356 के तहत लगता है। और फाइनेंशियल इमरजेंसी जो है वो लगती है आर्टिकल 360 के तहत। नेक्स्ट है, the resolution for the removal of the vice president of India can be proposed in. तो भारत के उपराष्ट्रपति को हटाने का प्रस्ताव जो प्रस्तावित किया जाता है ओनली दोस्तों राज्यसभा में, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ओनली राज्यसभा। नेक्स्ट है, which of the following states elect only one member of the Lok Sabha. निम्न में से कौन सा राज्य लोकसभा का केवल एक सदस्य चुनता है? तो ये हो, हो गया सिक्किम, ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। तो दोस्तों छत्तीसवें संविधान संशोधन के तहत सिक्किम भारत का राज्य बना था। तो आप कमेंट करके बताएं कि ये भारत का कौन सा राज्य बना था, 1975 में ये भारत का कौन सा राज्य बना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following categories of bills can be initiated only in Lok Sabha. विधेयक के निम्न में से किस वर्ग को केवल लोकसभा में ही प्रारंभ किया जा सकता है? तो ये है दोस्तों मनी बिल, धन विधेयक का ऑप्शन सी सही हो जाएगा। आर्टिकल 110 में इसका वर्णन है। नेक्स्ट है, who was the first women chief minister in independent India. स्वतंत्र भारत में प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? तो ये थी सुचेता कृपलानी, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ये यूपी की प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी और पूरे ओवरऑल इंडिया की भी प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी। और अमृत कौर जो थी दोस्तों ये पहली स्वास्थ्य मंत्री थी। नेक्स्ट है, five year plan in India is finally approved by. दोस्तों जो फाइव ईयर प्लान है भारत में पंचवर्षीय योजना को अंतिम रूप से अभी स्वीकृति प्रदान की जाती है को छोड़ दो क्योंकि इसमें ख़त्म कर दिया गया है। तो यह राष्ट्रीय विकास परिषद के द्वारा अप्रूव होता था, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अब इसको समाप्त कर दिया गया है, प्लानिंग कमीशन को नीति आयोग इसके स्थान पर आ गया है। नेक्स्ट है, financial emergency can be declared by applying which article of the constitution of India. तो मैंने पहले ही बता दिया जो वित्तीय आपातकाल लगता है वो 360 के तहत लगता है और भारत में अभी एक भी बार इसका इम्प्लीमेंट नहीं हुआ है, यानी कि अभी वित्तीय आपातकाल भारत में नहीं लगा है। नेक्स्ट है which amendment to the constitution of India inserted a new article 21 A providing right to education in the constitution. तो मैंने कल भी आपको बताया ये था 86 अमेंडमेंट, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट है what was the main aim of Antyodaya programme. तो अंत्योदय प्रोग्राम का जो मुख्य उद्देश्य है वो है दोस्तों helping the poorest among poor, option D सही हो जाएगा, निर्धनतम की सहायता करना। नेक्स्ट है S J S R Y belongs to, तो ये संबंधित है दोस्तों शहरी क्षेत्रों से, ऑप्शन ए सही हो जाएगा, अर्बन एरियाज। नेक्स्ट है estimates of poverty in India are given by the, Bharat में गरीबी का आकलन किसके द्वारा किया गया है? तो ये किया जाता है दोस्तों पहले प्लानिंग कमीशन के द्वारा किया जाता था और अब नीति आयोग के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट है the central banking function in India are performed by the, तो दोस्तों भारत का जो केंद्रीय बैंक है वो है आरबीआई, ऑप्शन सी सही हो जाएगा, आरबीआई। नेक्स्ट है स्टैगफ्लेशन इज, तो निस्पंद स्फीति क्या है? तो दोस्तों ये है इन्फ्लेशन विद डिप्रेशन, तो इसका ऑप्शन जो सी है वो सही हो जाएगा, मंदी के साथ स्फीति इसका सही आंसर हो जाएगा। इन्फ्लेशन विद रिसेशन होना चाहिए था मेरे ख्याल से, मंदी के साथ स्फीति इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है डियर मनी पॉलिसी इम्प्लाइज, महंगी मुद्रा नीति का अर्थ क्या है? तो दोस्तों डियर मनी पॉलिसी मीन्स है high interest rate, option D सही हो जाएगा, high interest rate. Next question है which of the following is not a part of machinery that settles industrial dispute. निम्न में से कौन सा औद्योगिक विवादों के निपटान करने वाली मशीनरी का हिस्सा नहीं है? ऑप्शन ए सही हो जाएगा, कंसिलिएशन ऑफिसर इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है when was the consumer protection act passed. तो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम जो पारित हुआ था ये हुआ था 1986 में, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। तो नेशनल कंज्यूमर डे जो है दोस्तों वो मनाया जाता है 24 दिसंबर को। और बात करें जो वर्ल्ड कंज्यूमर राइट्स डे है वो मनाया जाता है 15 मार्च को। नेक्स्ट क्वेश्चन है who gave the call for the evergreen revolution in India. तो दोस्तों भारत में सदाबहार क्रांति का आह्वान दिया था, ये दिया था एम एस स्वामीनाथन ने, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और वर्गीज कुरियन जो है इनको श्वेत क्रांति का जनक कहा जाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों 146 से ये करंट अफेयर के प्रश्न थे, तो उसमें इनको डिस्कस करके कोई फ़ायदा नहीं है। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन बचते हैं अब उनको हम डिस्कस करते हैं, हिंदी के प्रश्न हैं इनको डिस्कस कर लेते हैं। तो इनमें जो पूछा गया है मुहावरा कौन सा है, तो मुहावरा है दोस्तों इसमें अंगूठा दिखाना, इसका अर्थ होता है साफ इनकार करना।
आगे है पूछा गया है इनमें संज्ञा कौन है, तो संज्ञा इसमें है दोस्तों प्रथम। नेक्स्ट है जिस वस्तु को पाने की इच्छा की जाए तो उसके लिए एक शब्द होगा अभिष्ट। नेक्स्ट है बाल्टी में दूध है तो इसके लिए कारक होगा दोस्तों अधिकरण कारक मैं पर। नेक्स्ट है आई से जो प्रत्यय शब्द बनता है दोस्तों वो है लिखाई। नेक्स्ट है दोस्तों द्विजेंद्र का आपको संधि विच्छेद बताना है, तो इसका जो संधि विच्छेद हो जाएगा वो हो जाएगा द्विज प्लस इंद्र। और अ वर्ण का जो उच्चारण स्थान है वो है कंठोस्थ्य, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। और सर्वथा भिन्न शब्द है इनमें से, तो इनमें से जो भिन्न शब्द हो जाएगा वो हो जाएगा चुपचाप। नेक्स्ट है हाल का जो उपसर्ग शब्द बनता है दोस्तों तो वो बनता है खुशहाल। और न-, अंतिम प्रश्न है इस वीडियो का, आह्वान का विपरीतार्थक शब्द जो है वो है दोस्तों विसर्जन, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों HP Secretariat Clerk का हमने पूरा पेपर डिस्कस कर लिया है। तो दोस्तों यही था आज की वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, God bless you all.